नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हमेशा मैं अपने ऑफिस से ही बोलता हूं, लेकिन आज मैं जिसके पास खड़ा हूं, जैसा कि आप देख रहे होंगे, मैं कहूंगा कि थोड़ा दिखाएंगे, वो आधुनिक बिहार के निर्माता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा 10 नवंबर अठारह एक अठारह सौ इकहत्तर और छः मार्च 1950, यानी कि इनका जन्म होता है दोस्तों 10 नवंबर 1871 को, और इनकी मृत्यु जो है दोस्तों वो 6 मार्च 1950 को हो जाती है। और जैसा कि दोस्तों आप जानते होंगे कि ये जिस व्यक्ति के सामने मैं खड़ा हूँ, ये किसी पहचान की मोहताज नहीं, लेकिन आने वाली पीढ़ी है जो दोस्तों वो इन्हें भूल जाएगी, ये मेरा दावा है दोस्तों। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों? मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि ये जो संविधान, जैसा कि आप जानते होंगे, हमारे संविधान निर्म-, संविधान निर्माताओं में इनका सबसे बुजुर्ग और सबसे सीनियर मोस्ट थे। ये एक लॉयर थे, ये एक जर्नलिस्ट थे, ये एक एजुकेशनिस्ट थे, ये एक बहुत बड़े लॉयर हुए, बहुत बड़े पार्लियामेंटेरियंस हुए, बहुत बड़े पॉलिटिशियंस हुए। ये बहु, बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, यानी कि इन्हें ये कहा जा सकता है कि वर्सेटाइल पर्सन थे। लेकिन वर्सेटाइल पर्सन होने के बाद भी आज एक छोटे से, आप जैसा कि देख रहे होंगे, बस इनके गांव में आप मुरार में आएंगे, जैसा कि जहां मैं अभी खड़ा हूं, ये बक्सर जिला के अंतर्गत मुरार थाना के अंतर्गत मुरार गांव है। तो बताइए कि अपने गांव में ही एक छोटी सी मूर्ति में सिमट करके रह गए हैं ये। और इनके घर वगैरह अगर जा अगर आप देखेंगे तो वहाँ भी अब बाकी कुछ रह नहीं गया दोस्तों, क्योंकि आप समझिए कि संविधान जब सभा बनी थी हमारी, तो संविधान सभा के प्रथम जो बैठक हुई थी उसके ये टेम्परेरी प्रेसिडेंट बनाए गए थे, यानी कि इन्हीं के बाद जो है हमारे राजेंद्र बाबू राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था। लेकिन सवाल ये है दोस्तों कि क्या संविधान निर्माताओं में जिनका इतना बड़ा नाम था, आप जानते होंगे जैसा कि इस पट पे भी लिखा है कि आधुनिक बिहार के निर्माता, ये modern Bihar के जो है फादर इन्हें जाना जाता है, क्योंकि 1912 में जब बिहार अलग हुआ उड़ीसा और बंगाल प्रेसिडेंसी से, तो 1912 में बिहार की स्थापना की इन्होंने सबसे पहले मांग की थी, और आज वो व्यक्ति अपने गांव में ही अनजान बना हुआ है। क्यों क्यों मैं ये बातें क्यों कह रहा हूं दोस्तों? मैं इसलिए बोल रहा हूं कि ये एक बहुत बड़ी शख्सियत थी, बहुत बड़ी शख्सियत। जिस समय लोगों के पास पढ़ने का पैसा नहीं होता था, उस समय ये पढ़ने गए, और पढ़ने जाने के बाद वो लंदन से लॉ की डिग्री प्राप्त करते हैं। और उस समय चूंकि लंदन में पढ़ना एक बहुत बड़ी बात होती थी दोस्तों, और सबसे बड़ी बात कि ये लॉ मेकर थे, और लॉ मेकर होने के बाद भी आज अगर किसी बच्चे से आप पूछें यहाँ पे किसी से कि ये कौन है, क्या इनको आप जानते हैं, तो लोग नहीं जानते हैं। और सरकार ने और जो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने, या मेनली रूप से देखें तो इनके नाम पे कुछ नहीं है, ना आपको संग्रहालय मिलेगा, ना आपको किसी तरह का म्यूजियम मिलेगा, ना कोई आपको लाइब्रेरी मिलेगी। एक लाइब्रेरी मिलेगी आपको पटना में, जो इनकी औरत जो थी राधिका सिन्हा, उनके नाम से मिलेगा आपको, लेकिन बाकी कुछ इनके नाम पे आपको बिहार में नहीं मिलेगा। और बाकी जो भी चीज़ें आप देख रहे हैं दोस्तों, नदारत है। एक इतने बड़े पॉलिटिशियन, इतने बड़े एजुकेशनिस्ट, इतने बड़े लॉयर, जिस समय कि इन्होंने कलकत्ता हाई कोर्ट में प्रैक्टिस किया, पटना हाई कोर्ट में प्रैक्टिस किया, एंड आप उस समय सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने प्रैक्टिस किया, यानी कि लॉ में इतना बड़ा योगदान देने के बाद भी ये व्यक्ति आज पहचान की मोहताज है। क्यों ये दोस्तों क्यों की जाती है? क्योंकि लोगों का आइडेंटिटी बना रहा है। ये भारत के संविधान में जो हमारे इनका अहम योगदान था, अहम योगदान होने के बावजूद भी आज इन्हें कोई नहीं जानता है। सक दोस्तों इसके पीछे राज रीज़न क्या है? तो वो बिहार की गंदी पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स है दोस्तों। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कायस्थ जाति के नेता तो आते हैं, बाकी सारी जाति के भी नेता आते हैं, लेकिन कभी इनका डेवलपमेंट करने को नहीं सोचा इन्होंने कि क्या एक इसने इतनी सी मूर्ति में ये सिमट के रह जाएंगे। सवाल ये है दोस्तों उन पॉलिटिशियन से है, उन अधिकारियों से है कि क्या ये इतने में इतने ही मतलब आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं कहूँगा उनको दिखाने के लिए अपने मित्र को कि देखें आप किस तरीके से इतने में सिमट करके एक इतनी बड़ी शख्सियत जो इतना पढ़ के आए, इतना सब कुछ किया लॉ के लिए, इतना कुछ किया बिहार के लिए, इतना कुछ किया इन्होंने पूरे भारत के लिए, लेकिन उनके नाम पर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो केवल और केवल एक इतना बड़ा जो आप देख रहे हैं मूर्ति यही है, बाकी कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। और बड़े बड़े वादे नेताओं के कि हम अगर आ जाएंगे तो ये कर देंगे वो कर देंगे, वो आपको सामने दिख रहा होगा। और यहाँ कुछ लोगों से अगर आप बात करेंगे, देखेंगे दोस्तों, तो आपको नज़र वो बता नहीं पाएंगे कि ये कौन है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। बाकी दोस्तों मैं आया था इसी इसीलिए कि मैं थोड़ा देखूं कि सच्चिदानंद सिन्हा मुरार गांव में क्या कहाँ कहाँ है, तो ये है बस। इसके बाद आपको कहीं तस्वीर नहीं मिलेगी, कोई हॉस्पिटल इनके नाम पे नहीं मिलेगा, प्राइमरी हेल्थ सेंटर नहीं मिलेगा, कहीं कुछ आपको मिलेगा नहीं। पूरे ज़िले में हो या इस गांव में हो, इस गांव में इनके नाम पे बस एक मूर्ति है, बाकी कुछ नहीं है दोस्तों। आपको ये जानकारी कैसी लगी दोस्तों, अपने कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें। आप मेरा यूट्यूब चैनल देखते रहें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।